नमस्कार दोस्तों, फिर से हम अपने चैनल में आपका तहे दिल से स्वागत करते हैं। एक नए वीडियो के साथ फिर से हम हाजिर हो गए हैं अपने चैनल पे। आज हम आपको बताने वाले हैं पायरिया के विषय में, जो बहुत ही कॉमन शिकायत आमतौर पर देखने को मिलती है। बचपन में और प्रौढ़ावस्था में हम अपने दांतों पर से ध्यान नहीं देते हैं, हम उचित आहार नहीं लेते हैं, जिसके कारण हमारे दांतों में कैल्शियम की कमी हो जाती है, जिसके कारण दांतों में सड़न पैदा हो जाती है। तो पायरिया का शुरुआती लक्षण में आपको देखने को मिलेगा दांतों में दर्द। दांतों में आप देखेंगे कि कहीं जब कुछ भी खाए या गर्म खाए, ठंडा खाए तो आपके दांतों में दर्द महसूस होने लगता है। दूसरा, आपकी दांतों में कई जगह देखेंगे दांत खोखला होने लगती है। कई जगह पर आप देखेंगे तो दांतों में खोखला और काला काला दिखेगा आपको। तीसरा, मसूड़ों से खून आना चालू हो जाता है, जो कि पायरिया के शुरुआती लक्षण है। खून आना चालू हो जाएगा, आप जब भी ब्रश करेंगे तो उसमें देखेंगे कि खून का रिसाव हो जाता है। चौथा लक्षण है जो आपको मसूड़े कहीं कहीं फूल जाएंगे, फूलन हो जाएगा। और लास्ट लक्षण आपको इसमें muh se badbu आना, ये भी पायरिया का एक बहुत ही खतरनाक लक्षण होता है। तो हम अब करें तो क्या, तो हमारे जो प्राचीन जो है दादा दादी के घरेलू नुस्खे में आपने देखा होगा कि उन्होंने शुरू से ही क्या है, नीम की द, नीम का दातुन सलाह देते थे। तो आज भी हमारे जो बूढ़े दादा दादी हैं उनके दांतों में देखेंगे तो आपको वो आज भी वह कुछ भी खाने को, यहाँ तक कि कच्चे चने भी खा जाते थे। लेकिन आज की अवस्था में वो नहीं है। हम क्योंकि हम बचपन में ही और जवानी में ही अपने दांतों पर ध्यान नहीं देते हैं। तो अब हमें करना क्या होगा, तो एक दवा आया है मेडिकल की ओर से, पायरिया क्योर करके दवा। ये देखिए पायरिया क्योर, ये आपको पायरिया क्योर दवा मिलेगा। पायरिया क्योर ये कहीं भी आपको मेडिकल स्टोर पे उपलब्ध है। मेडिकल स्टोर पे कहीं भी जाइएगा तो आपको ये मिल जाएगा। इसकी मूल्य है पचास रुपये। तो अब इसका यूज कैसे करना है, तो इसको आपको हल्के हाथों से, हाथों पे लेके और अपने मसूड़े पे लगा के रख देना है। मसूड़े पे और दांतों पे रगड़ देना है। कम से कम एक मिनट वैसे ही रगड़ना है और रखना है। उसके बाद आपको कुल्ला करना है। तो पाँच मिनट कम से कम पाँच या दो तीन मिनट, कम से कम पाँच मिनट तो कर रखना ही है। लेकिन अगर नहीं कर सकते हैं तो कम से कम आपको तीन मिनट या दो मिनट तक उसको रख के फिर कुल्ला करके मुंह में भ-, पानी भर के उसको पूरा कुल्ला करना है। और उस कुल्ले करके बाद फिर उसको पानी को फेंक देना है, जो आपको पायरिया को जड़ से ही समाप्त कर देगा। तो उम्मीद है कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को। धन्यवाद।